अगर विवेक बिंद्रा ये कह रहा है कि शूद्रों में और स्त्रियों में और इनमें ज्ञान नहीं होता है तो विवेक बिंद्रा मेरे साथ केवल एक घंटे का साक्षात कर ले, एक एक घंटे का इंटरव्यू मेरे साथ कर ले। विवेक बिंद्रा जैसे को मैं कितनों को, मैं ये कहती हूँ कि मेरे समाज की एक लड़की से तू छोड़ पुरुषों की बात, मैं अपने समाज की तरह सामने एक लड़की बिठाऊंगी तो उसके साथ नहीं बराबरी कर पाएगा, क्योंकि अम्बेडकरवादी एक एक व्यक्ति तुम जैसे हजार हजार को जवाब दे सकता है। गरीब स्टूडेंट्स को ठगता है, ये एक ठगिया है, छलिया है, बहरूपिया है, इसके पास किसी तरह का कोई ज्ञान नहीं है। जिसके ज्ञान का जो लल्लन टॉप जैसे चैनल पर अभी खुलासा हो गया है, उसका ज्ञान ये है, ज्ञान क्या कहूँ, गोबर ज्ञान ये है कि जो है इंटेलेक्चुअल बॉडी जो होती है केवल ब्राह्मण होता है, क्योंकि ब्राह्मण मुंह से पैदा होता है, यानी माउथ से डिलीवरी होती है। उस गधे को ये पूछा जाए कि भैया ये बताओ क्या मुंह से कोई डिलीवरी हो सकती है, वो कह रहा है कि क्षत्रिय भुजाओं से पैदा हुए हैं, और क्षत्रिय भुजाओं से पैदा तो वो मार्शल है, उसके पास शस्त्र होने चाहिए, वो युद्ध कर सकता है, वो केवल बैटल के लिए है, और ब्राह्मण इंटेलेक्चुअल के लिए हैं। उसके बाद वैश्य है जो पेट से पैदा हुआ है और जो बिजनेस का काम करेगा। उसके बाद वो कह रहे हैं कि शूद्र हैं जो पैरों से पैदा हुए हैं, उसको भाई नेता मत बनाओ, अगर वो नेता बनेगा तो वो दिक्कत करेगा, वो डिसीजन ले नहीं सकता, लेकिन दिए हुए डिसीजन यानी कि गुलामी, नौकरी बहुत अच्छे से कर सकता है। तो हाँ, तो उस आ, सोच के आधार पर जो व्यक्ति ऐसा ज्ञान उड़ेल रहा हो, उसके ज्ञान से पता चलता है कि वो कितना बड़ा ज्ञानी है।
असिस्ट कर सकता है।
देश को छिहत्तर वर्ष आज़ाद हुए हो गए, मनुस्मृति को जले हुए भी सैकड़ों साल हो चुके। उन्नीस सौ सत्ताईस में बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने मनुस्मृति जला दी थी, और ये मनुस्मृति का गोबर ज्ञान आज़ाद भारत में दे रहे हैं। तो इससे ही पता चलता है कि ये मोटिवेशनल स्पीकर नहीं है, ये एक फर्जी व्यक्ति है जो देश के अंदर आपको पता है कि बेरोजगारी बहुत है, अशिक्षा अज्ञानता बहुत है हमारे देश में, और अंधभक्त बहुत है, क्योंकि अंधभक्त बहुत मासूम होते हैं, उनके पास ज्ञान नहीं होता, वो बेचारे बड़े इनोसेंट होते हैं, उन पर बुद्धि विवेक होता नहीं। अगर कोई उनको हाँकने वाला हो तो ये वैसा हाँकने वाला ग्वाला है जो वो कहते हैं ना भेड़ को हाँकने वाला। तो इस देश के अंदर बहुत सारी भीड़ है, और भीड़ को जो अनपढ़ रखा जाता है इसलिए रखा जाता है कि ऐसे लोग उस भीड़ को कैश कर लेते हैं। उसी भीड़ से, उन्हीं गरीबों से इन्होंने जाने कितने गरीबों से पाँच सौ करोड़ के घोटाले में भी ये आदमी का अभी वो आया है, और इसने अपनी बीवी को भी मारा। जो मनुस्मृति का समर्थक है, जो व्यक्ति शूद्रों को पैरों में रखने की बात कर रहा है, जिसको कह रहा है कि लीडर नहीं बनना चाहिए, तो इस ऐसे व्यक्ति की सोच महिलाओं के प्रति भी वैसी होगी। तो वो इसी आधार पर महिला को भी पीट रहा है, अपनी पत्नी को पीट रहा है, और उसने पहली पत्नी को भी अपनी पीटा बहुत ज्यादा, जो कि डाइवोर्स ले ली।
तो क्या विवेक बिंद्रा ने इतिहास नहीं पढ़ा है? बाबा साहब को भूल गया क्या?
उसने कुछ नहीं पढ़ा है, उसने बाबा साहब को पढ़ा ही नहीं है। अगर अब पढ़ लिया होता तो इसके पास में कुछ कुछ चीज़ें अच्छी होती, जो ऐसी बातें खुले मंच पर नहीं करता। इसके पास कम से कम इतनी सभ्यता होती कि हाँ हम हम देश के अंदर, हमारे देश के नागरिकों से हम ऐसी नफरत कैसे कर सकते हैं। तुम भी इसी धरती में जन्मे हो, शूद्र भी इसी धरती में जन्मे हैं, और इस देश में ब्राह्मण भी इसी धरती में जन्मा। इस धरती में कर्म के आधार पर योग्यता का वो पता लगाना चाहिए, कर्म के आधार पर व्यक्ति को सम्मान मिलना चाहिए। अगर ब्राह्मण नीच है, अधर्मी है और विधर्मी है और गलत काम करता है, अपराध करता है, तो आज संविधान भी उसको भी सजा देता है, अगर शूद्र करता तो शूद्र को भी सजा देता है। संविधान की कानून की नज़र में सारी जातियां, सारे धर्म, सारे वर्ण भेद कुछ नहीं है, वो सबको एक ही एक ही आर्टिकल के तहत अधिकार देता है और एक ही आईपीसी के तहत सजा सुनाता है। तो फिर ये कौन सी बात लेकर आ गए हैं कि भैया ऐसे ऐसे होना चाहिए? अगर तुम ऐसी बात कर रहे हो तो चलो बाहर भाग जाओ, यहाँ से, देश छोड़ दो, ये देश में संविधान से चलेगा।
नहीं वो इंटेलेक्चुअल की बात कर रहे हैं, बाबा साहब से बड़ा कोई इंटेलेक्चुअल हुआ भारत में?
अब वो इंटेले नहीं, उसकी अगर इंटेलेक्चुअल की बात है, कह रहा लीडर मत बनाओ, तो इस विश्व के अंदर सबसे पहले अगर अगर इंटेलेक्चुअल या बुद्धिमान की और ज्ञान की बात करी जाए तो इस विश्व के अंदर विश्व गुरु बनाने वाला, इस देश का सबसे बड़ा विश्व गुरु के नाम से जब अगर भारत जाना जाता तो बुद्ध के नाम से जाना जाता। बुद्ध से बड़ा इंटेलेक्चुअल कौन होगा? उसके बाद में ज्योतिबा फूले हैं और उसके बाद में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर, अभी तो कोई ज़्यादा पुरानी बात नहीं हुई है, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर जिसने पूरे भारत का संविधान लिख दिया, उस समय सारी इंटेलेक्चुअल बॉडी कहाँ चली गई थी? अगर वो कह रहा कि ब्राह्मण इंटेलेक्चुअल है तो पूरी इंटेलेक्चुअल बॉडी कहीं बीमार पड़ गई, कोई सो गई, कोई कहीं चले गया, कोई विदेश चला गया, कोई छोड़कर भाग गया, लेकिन बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को अकेले छोड़ गए सारे संविधान की जिम्मेदारी। वो रात रात भर सोते नहीं थे, उस पर वो लिखते थे आर्टिकल। पूरी दुनिया के जितने भी उस समय जो लोकतांत्रिक देश थे, जहाँ जहाँ संविधान लागू थे, उन संविधानों को पढ़ना, समझना कि इस देश के अंदर कैसे अच्छी व्यवस्था लागू की जा सके। इतने बड़े देश को एक एक दस्तावेज में बांधना और हर व्यक्ति के समान अधिकारों को लागू करना और बारीकियों से उनको उनकी डेफिनेशन तैयार करना, ये दम किसी इंटेलेक्चुअल क्लास के व्यक्ति में क्यों नहीं निकला उस समय पर? बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को ही क्यों सारा काम भारी पड़ गया उनके ऊपर आकर? उसके बाद में अगर लीडर बनने की बात है तो उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बहन कुमारी Mayawati चार चार बार रही हैं, उनसे अच्छा शासन कौन चला सकता है? इस देश के अंदर कई राज्यों में अभी भी शूद्र मुख्यमंत्री हैं और इस देश की आदिवासी एक महिला आज राष्ट्रपति देश की प्रथम नागरिक है।
प्रधानमंत्री भी तो शुद्ध हैं, अगर वो पिछड़े बताते हैं।
पर हाँ, अगर वो अपने आप को खुले मंच पे ये कहते हैं कि मैं पिछड़ा हूँ, तो वो भी प्रधानमंत्री भी शूद्र है। इसका मतलब देश की आप जो है देश के प्रधानमंत्री को कुर्सी से उतारना चाहते हैं, देश की प्रधानमंत्री की बेइज्जती कर रहे हैं। इस आदमी के ऊपर तो जो है जल्दी से संगीन धाराओं में मुकदमा दर्ज होना चाहिए और ये एस सी को ये कह रहा है तो इस पर एस सी एक्ट भी लगना चाहिए।
हम्म, क्या वो भीमे कोरेगांव भी भूल गए क्या अगर वो मारने की?
वो उसने पढ़ा ही नहीं है, भूलता तो क्या, ये ऐसे लोग पढ़ते ही नहीं है। ऐसे लोगों को जब ये लगता है ना कि पैसे का वो लग जाता है रोग, तो क्या है फिर लोगों को बेवकूफ़ बनाने में ये माहिर हो जाते हैं, क्योंकि बकलोल करने में ये एक्सपर्ट हो जाते हैं, इन्हें लगता है कि हमारी बकलोल सुनी जा रही है तो और वो हो जाते हैं। तो इसी से पता चलता है अगर किसी के सब्सक्राइबर ज़्यादा हैं, फॉलोवर ज़्यादा हैं, तो इससे उस आदमी के चरित्र का पता नहीं लगा सकते या उसकी योग्यता का पता नहीं लगा सकते कि उस आदमी के अंदर कितनी अच्छाइयाँ, इसका पता नहीं लगा सकते। अच्छाइयाँ तब होती हैं जब वो प्रैक्टिकल में, प्रैक्टिकल लाइफ में उसका देखा जाए कि वो किस तरह का जीवन जीता है। धीरेन्द्र शास्त्री के चेले और बेटे बनकर के ये धर्म की बात कर रहे हैं ना, ऐसे कितने आए और कितने चले गए। ये संविधान जब लोकतंत्र का स्वाद जनता ने चख लिया तो अब लोकतंत्र को हटने नहीं देंगे। इस देश के अंदर अगर शांति से जीना है तो संविधान की बात माननी पड़ेगी।
तो मन से मानसिक संतुलन खो बैठे हैं विवेक
इनके ये पागल हो गए हैं, इनके दिमागों में सबसे बड़ी बात यह है कि ये इस तरह का पागलपन छोड़ दें कि आज जाति पात रख करके दिमाग में आप समाज में जी सकते हो। ऐसे लोगों की दुकान का शटर गिरना चाहिए, ऐसे लोगों को अनफॉलो करना चाहिए, अनसब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोगों की हमें देश में ज़रूरत नहीं है। हम देश में संविधान चाहते हैं, बराबरी चाहते हैं और गैर बराबरी की बात करने वाले लोगों का हम बहिष्कार करते हैं।
लेकिन बहुजनों ने जिस प्रकार जवाब दिया है उसको कैसे देख रही हैं?
उससे समझ में आता है कि इनको, इनकी जो है हालत ख़राब हो जाती है ना, पसीने चढ़ जाते हैं कि जिन लोगों को हम गाली दे करके आराम से बैठ जाते थे और ये लोग गाली सुन करके डर जाते थे या सीधे भोले भाले बनकर कहते थे साहब हम क्या करें, हमारे पास तो जवाब ही नहीं है। अभी नहीं ये पता चल रहा है कि जिस सोसाइटी को हम लोग गाली देते थे जी भर भर के, आज वो सोसाइटी के मुंह में जुबान है, आज वो सोसाइटी के मुंह में अपने शब्द हैं, उसके पास अपना नॉलेज है, उसके पास अपना ज्ञान है। अगर विवेक बिंद्रा ये कह रहा है कि शूद्रों में और स्त्रियों में और इनमें ज्ञान नहीं होता है, तो विवेक बिंद्रा मेरे साथ केवल एक घंटे का साक्षात कर ले, एक, एक घंटे का इंटरव्यू मेरे साथ कर ले। विवेक बिंद्रा जैसे को मैं कितनों को, मैं ये कहती हूँ कि मेरे समाज की एक लड़की से तू छोड़ पुरुषों की बात, मैं अपने समाज की तरह सामने एक लड़की बिठाऊंगी तो उसके साथ नहीं बराबरी कर पाएगा, क्योंकि अम्बेडकरवादी एक एक व्यक्ति तुम जैसे हजार हजार को जवाब दे सकता है, लेकिन तुम्हारी अकल में पत्थर पड़े हुए हैं क्योंकि तुम्हारे दिमाग में मनुस्मृति चल रही है। ऐसे दिमागों में जहाँ मनुस्मृति चल रही है वो मनुस्मृति का विचार धीरे धीरे अब मर रहा है। इनको डर लग रहा है कि अगर मनुस्मृति मर गई, मनुस्मृति विचारों में मर गई, सिस्टम में मर गई, तो जो गुलाम थे हमारे, जो मूक दर्शक बने रहते थे, जो पिटते थे, छिटते थे, दवाइयाँ भी नहीं लेते थे और रोते थे, हमारे दरवाजे पे आकर कहते थे बड़ो साहब तुम ही हमारे मालिक हो, तुम ही सब कुछ हो, तुम, तुम अगर हमें मारोगे तो क्या हो गया। जिनके घरों में बच्चा पैदा होता था वो खुशी से ये कहते थे साहब तुम्हारा, तुम्हारा नौकर पैदा हुआ है, तुम्हारा दास पैदा हुआ। आज वो कहता है कि नहीं जी मेरे घर में डीएम पैदा हुआ, मेरे घर में लीडर पैदा हुआ, मैं तो इसको आईएएस बनाऊंगा, पीसीएस बनाऊंगा, डॉक्टर बनाऊंगा, इंजीनियर बनाऊंगा। तो इनकी ये जलन है, इनकी ये, इनकी जो परेशानी है वो ये है कि जिन लोगों को हम कभी भी अपने बगल में बैठने से भी ऐतराज़ करते थे, आज वो ऑफिसर बनकर, आज वो बिजनेस पर्सन बनकर, आज वो लीडर बनकर हम पर अपनी कमांड कस रहे हैं।
आज हम संसद का घेराव करने के लिए युवाओं के लिए, युवाओं को रोजगार दो, नहीं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बोल रहे हैं भी गद्दी छोड़ो।
रोजगार दे तो रहे हैं प्रधानमंत्री,
कहाँ दे रहे हैं रोजगार? लॉलीपॉप दे रहे हैं। रोजगार कहाँ दिया पहले ये बताओ, आप बता दो कहाँ दिया रोजगार?
फिर जीत क्यों रहे हैं वो?
हाँ जी, जीत रहे हैं तो वो अब
जीत क्यों रहे हैं?
जातिवाद में फैला रहे हैं लोगों को, जातिवाद में बांट रहे हैं लोगों को।
जनता एक राम मंदिर का एक मुद्दा लेके चल रहे हैं बस।
राम मंदिर का मुद्दा ले लेते हैं, कभी आप वृंदावन का मुद्दा ले लेंगे, ऐसे लोगों को धर्म के नाम पे लड़वा के जीत रहे हैं।
धर्म के नाम पर जीतवा, वो तो कह रहे गारंटी जीत रही है मोदी जी की।
हाँ, और मोदी जी की गारंटी तो वो तो कह रहे पंद्रह लाख रुपए आएंगे खाते में, आए तो नहीं पंद्रह लाख रुपए। कितना टाइम हो गया, काला धन आया नहीं, जा ही जा रहा है। विदेशों में कितना जमा हो रहा है, कभी माल्या भाग जाता है, कभी मोदी भाग जाता है,
सरकार आई है तब से देश में आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई है।
ये बात बताओ, अरे ये मोदी जी की तानाशाही कितने टाइम चलेगी? संसद के अंदर कोई लड़का घुस जाता है, अगर वो कोई Congress का होता है या कोई और होता है तो सांसद जो बना हुआ है उसको निष्कासित निलंबित कर देते, और इनका अभी तक कुछ नहीं किया।
निलंबित कर देते हैं अब तक। वो BJP के नेता के थ्रू अगर वो आया है,
बोल रहे हैं दिवाली वाले पटाखे थे, तो ये किसने साबित कर दिया अभी दिवाली वाले पटाखे थे?
कह रहे जांच हो रही है, कार्रवाई।
कहाँ जांच हो रही है?
जांच हो ही नहीं रही है।
एंड टू एंड हटाओ ना उसको, सांसद को जिसने परमिशन दी है हटाओ ना उनको।
जांच नहीं हुई।
हटाया क्या उसको? आपने मुद्दा उठाया क्या?
सांसद तो आज ही उठा है
आपने उठाया क्या? पहले ये बताओ मुद्दा।
कहाँ उठा रहे हो पहले ये बताओ, आपका कोई चैनल में बताओ, आपका मुद्दा उठाया हुआ बताओ मेरे को, बताओ आपका एक भी कोई
मीडिया तो वो Godi Media बना
मीडिया पे विश्वास नहीं है।
नहीं। कहाँ विश्वास है? मीडिया तो बिका हुआ मीडिया है।
मीडिया पे विश्वास है हमें, सोशल मीडिया पे विश्वास है, सोशल मीडिया पे विश्वास है।
बंद मत करो, चलने दो लाइव।
बस मेन बात यह है जो मीडिया होती है टीवी चैनलों में न्यूज जो मोदी चाहता है वही चलती है।
सांसद भी निलंबित हो रहे हैं, क्या कहना है इस पर?
कहाँ कहाँ कब हुए सांसद निलंबित, कब हुए पहले ये
सांसद अगर निलंबित होते तो जिस BJP के सांसद के थ्रू वो लोग आए थे उस सांसद को निलंबित करना था, तो वो तो तानाशाही है।
तो वो तो तानाशाही राज है, तानाशाही है। अभी इनको तो हटा दो, अपने वाले तो बस सही है, दिवाली वाले पटाखे थे, कोई बात नहीं।
तानाशाही कर रहे हैं, तानाशाही करेंगे।